हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। मैं हूं आपका दोस्त ताज और आप देख रहे हैं techdxb। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि हम लोग किसी केबल का Megger टेस्ट किस तरह से करते हैं। Megger टेस्टिंग पर मैंने एक वीडियो और भी बनाई है, उसमें मैंने डिटेल में DB के Megger टेस्ट के बारे में बताया हूं। इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में केबल का Megger टेस्ट यानी इंसुलेशन टेस्ट हम लोग किस तरह से करते हैं वो डिटेल में बताऊंगा। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की जॉब इंटरव्यू से रिलेटेड इस तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियो आपको हमेशा मिलती रहे। मेरे हाथ में देखो ये एक केबल है, ये देख सकते हो ये एक केबल है जो कि आर्मर्ड केबल है। इसमें आप देख सकते हो ये 16 स्क्वायर एम एम का केबल है, 4 कोर का है। 4 कोर कैसे? क्योंकि इसमें देखो आप अंदर में 4 वायर है, 1 2 3 4, टोटल 4 कोर हुआ, इसलिए इसको 4 कोर का केबल कहते हैं। ये जो है हमारा 16 स्क्वायर एम एम का है तो इसलिए इसको 16 स्क्वायर एम एम का कहते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप देखो ये जो है ये आप देख सकते हो ये हमारा स्टील वायर आर्मर्ड है, मतलब इसमें आर्मर्ड का प्रोटेक्शन है, स्टील आर्मर्ड है, तो इसीलिए हम लोग स्टील वायर आर्मर्ड इसको कहते हैं। अगर यहाँ पर ये स्टील की जगह एल्युमिनियम मटेरियल यूज किया जाएगा तो उसको हम लोग एल्युमिनियम वायर आर्मर्ड कहेंगे, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म में ए डब्ल्यू ए कहते हैं। स्टील वायर आर्मर्ड को हम लोग शॉर्ट फॉर्म में एस डब्ल्यू ए कहते हैं। तो ये एक तरह का आर्मर्ड केबल है। ये पहला वाला जो कोटिंग है पीवीसी कोटिंग है, इसके बाद जो कोटिंग है वो आर्मर्ड का कोटिंग है, इसके बाद अंदर में फिर से पीवीसी है, उसके बाद ये जो है हमारा ये जो कोटिंग है ये हमारा एक्सएलपीई है और इसके अंदर जो है हमारा कॉपर है। तो ये आप देख सकते हो इस तरह से इस केबल का नाम है PVC S W A C U, PVC S W A XLP, XLPE और सी यू. तो ये हमारा आर्मर्ड केबल है। अभी हम लोग इसका Megger कर, Megger टेस्ट करेंगे इस केबल का। तो इसमें जो है हम लोगों को जो ये जो है ये हमारा जब हम लोग केबल ग्लैंड करते हैं तो ये जो हमारा आर्मर्ड है ये हम लोग ए, ये अर्थ से कनेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये जो है हमारा अर्थ हो गया और यहाँ पर आपको तीन फेज है, red phase, yellow phase, blue phase, ये तीन फेज हो गया और ये ब्लैक कलर जो है ये न्यूट्रल है। तो अभी हम लोग डिटेल में देखेंगे कि कितना रीडिंग हम लोग लेंगे। तो टोटल हम लोग 10 रीडिंग लेते हैं Megger जब करते हैं। तो पहले तो हम लोग ये जो फेज और न्यूट्रल है इसका अर्थ के साथ रीडिंग लेंगे, तो ये 4 रीडिंग ऐसे हो गया। उसके बाद ये 3 फेज का हमारा न्यूट्रल के साथ रीडिंग लेंगे तो ये 3 हो गया, और उसके बाद जो 3 फेज का आपस में लेंगे तो 3 3 6 प्लस 4 टोटल 10 रीडिंग आएगा। तो अभी मैं आपको डिटेल में करके दिखाता हूं कि किस तरह से इसका हम लोग मे, Megger करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो ये सामने हमारे एक Megger रखा हुआ है, ये हमारा डिजिटल टाइप का Megger है। इसको हम लोग ऑन कर लेते हैं और इसको हम लोग 500 वोल्ट पर हम लोग क्योंकि जो है एलवी केबल चेक करेंगे, एलटी केबल भी जिसको कहते हैं, तो इसको हम लोग 500 वोल्ट पर सेट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पर इसका जो दो प्रोब है, ठीक है, रेड एंड ब्लैक, ठीक है, इसको हम लोग केबल के ऊपर बारी बारी से रखेंगे। फर्स्ट हम लोग को जो रीडिंग मेजरमेंट करना है इस केबल का, ये आप देख सकते हो। तो हम लोग सबसे पहले जो है हम लोग जो रीडिंग मेज़र करेंगे रेड फेस के साथ, रेड और अर्थ के साथ, तो इसका वैल्यू कितना आता है वो हम लोग देखते हैं। तो ये है हमारा केबल, ठीक है, ये है हमारा केबल और ये है हमारा रेड फेस, ठीक है। तो अब हम लोग इसको ऑन करते हैं, इसको ऑन कर दिया, ठीक है। अब हम लोग ये अर्थ पे लगाया, एक ब्लैक वाले को अर्थ पर लगाते हैं प्रोब को, ठीक है, और इसको जो है हम लोग रेड पे लगाया। अभी देखो यहाँ पर मेजरमेंट जो आ रहा है हमारा, ये जो है 2000 मेगा ओम से भी ज़्यादा आ रहा है, ये आप देख सकते हो। अभी एक चीज़ आप देख सकते हो कि हम लोग Megger को टेस्ट ऐसे करते हैं, दोनों को अगर एक दूसरे में सटाएंगे तो शॉर्ट बताना चाहिए। यहाँ पर ये देखो शॉर्ट बताया, रेड हो गया, मतलब ये हमारा Megger सही है। तो इस तरह से सबसे पहले Megger को टेस्ट करते हैं और उसके बाद रीडिंग लेते हैं। तो यहाँ पर रीडिंग रेड और रेड और अर्थ का लिया तो ये हमारा जो है 2000 मेगा ओम से ऊपर आ रहा। उसके बाद हम लोग येलो और अर्थ का लेंगे, येलो और अर्थ का लिया, ये देखो हमारा 2000 मेगा ओम से ऊपर आ रहा। उसके बाद हमारा ब्लू और अर्थ का है, ये देखो ये भी हमारा 2000 मेगा ओम से ऊपर आ रहा। उसके बाद हम लोग न्यूट्रल और अर्थ का लेंगे, ये देखो ये हमारा ये भी 2000 मेगा ओम से ऊपर आ रहा है। कम से कम हमारा 80 मेगा ओम से ऊपर आना चाहिए केबल का रेसिस्टेंस। तो इसको हम लोग डिनोट कर लेंगे। रेड अर्थ हमारा 2000 मेगा ओम से ऊपर आ रहा है, ठीक है, ये जो है 2000 मेगा ओम से ऊपर आ रहा है। उसके बाद येलो और अर्थ भी हमारा 2000 मेगा ओम से ऊपर आ रहा था, 2000 मेगा ओम से ऊपर आ रहा था। उसके बाद हमारा ब्लू अर्थ ये भी हमारा 2000 मेगा ओम से ऊपर आ रहा। उसके बाद हमारा ब्लैक और अर्थ, ब्लैक मीन्स न्यूट्रल और अर्थ, न्यूट्रल एंड अर्थ जो था वो भी हमारा 2000 मेगा ओम से ज़्यादा आ रहा। ये चार रीडिंग तो हम लोगों ने सबसे पहले ले लिया। उसके बाद क्या करना है हमें, उसके बाद जो है हमारा ये हमारा जो फेज और न्यूट्रल का लेंगे हम लोग इस केबल में, मतलब रेड के साथ न्यूट्रल जो कि हमारा ब्लैक है, ब्लैक वायर है, ठीक है, इसका रीडिंग चेक करेंगे। उसके बाद वाई के साथ न्यूट्रल का, उसके बाद वाई के साथ न्यूट्रल का हम लोग चेक करेंगे और उसके बाद ब्लू के साथ न्यूट्रल का चेक करेंगे। ये तीन रीडिंग लेंगे हम लोग। उसके बाद पहले हम लोग इस तीन रीडिंग को चेक कर लेते हैं। अभी Megger को ऑन करते हैं। यहाँ पर जो है हमारा 500 वोल्ट इसमें निकलता है, तो जब भी हम लोग इसको ऑन करें तो प्रिकॉशन मेंटेन करना चाहिए कि हाथ टच नहीं हो, नहीं तो करंट लगेगा। तो ये देखो अब हम लोग जो है रेड फेस के साथ ब्लैक का, मतलब इसका न्यूट्रल का देखते हैं। ये देखो इसका भी रीडिंग हमारा जो है 2000 मेगा ओम से ऊपर आ रहा। वाई फेस के साथ देखते हैं, ये देखो ये भी हमारा, आप देख सकते हो स्क्रीन में, इधर से दिखा सकता हूँ, 2000 मेगा ओम से ऊपर आ रहा। ब्लू के साथ ये भी हमारा 2000 मेगा ओम से ऊपर आ रहा। तो मतलब ये केबल जो है अभी बिल्कुल परफेक्ट है। ये केबल अभी जो है हम लोग इसको, ये भी हमारा 2000 मेगा ओम से ऊपर आया, ये भी हमारा 2000 मेगा ओम से ऊपर आया, ये भी हमारा 2000 मेगा ओम से ऊपर आया। उसके बाद और कौन सा तीन रीडिंग लेना, टोटल सेवन रीडिंग हो गया। उसके बाद हमारा जो है हम लोग फेस टू फेस का रीडिंग लेंगे, मीन्स रेड कलर और येलो कलर के बीच का रीडिंग, उसके बाद रेड कलर और ब्लू कलर के बीच का रीडिंग, उसके बाद येलो कलर और ब्लू कलर के बीच का रीडिंग। तो टोटल हमारा कितना हो गया, चार तीन सात और दस, टोटल दस रीडिंग लेना पड़ता है हमारा केबल को चेक करने के लिए। अब हम लोग इसको Megger को ऑन कर दिया, ये देख सकते हो आप, Megger को ऑन कर दिया। अब रेड और येलो के बीच चेक करते हैं, रेड येलो, ये देखो ये भी हमारा जो है 2000 मेगा ओम से ऊपर आ रहा, रेड येलो हो गया। उसके बाद रेड और ब्लू चेक करते हैं, ये हमारा 2000 मेगा ओम से ऊपर आ रहा है। उसके बाद हमारा कौन सा है, येलो और ब्लू, येलो ब्लू को चेक किया, ये भी हमारा 2000 मेगा ओम से ऊपर आ रहा है। इसको बंद किया। इसमें Megger को टेस्ट करने में बहुत ही हम लोग को प्रिकॉशन बरतना चाहिए। ये भी हमारा 2000 मेगा ओम से ऊपर आया, ये भी, ये भी। तो इस तरह से ये केबल का हम लोगों ने 10 रीडिंग लिया और इस तरह से हर एक केबल का हम लोग 10 रीडिंग लेते हैं, phase to earth, neutral to earth, phase to earth, neutral to earth, उसके बाद फेस टू न्यूट्रल और फेस टू फेज। ये हम लोग का रीडिंग होता है सारे केबल का। और उसके बाद सारे को हम लोग एक रिपोर्ट बनाकर सबमिट कर सकते हैं अथॉरिटी को। और हमारा जो कम से कम 80 मेगा ओम से ऊपर आना चाहिए हमेशा। जो है जब कभी हम लोग जो है मल्टीमीटर से कंटिन्यूटी चेक करके भी केबल को चेक करते हैं, लेकिन उस केस में हम लोगों को जो है प्रॉपर जो है लीकेज का पता नहीं चलता। इसलिए Megger जो है केबल को चेक करने के लिए Megger को जब कभी भी नया इंस्टॉलेशन हम लोग करते हैं तो Megger से मस्ट होता है केबल का, केबल को चेक करना कि केबल सही है या फिर इसमें कुछ लीकेज है। कुछ लीकेज है तो उसको हम लोग सही करते हैं और इस वजह से केबल का लाइफ जो है बहुत ही ज़्यादा रहता है और बीस हज़ार, बीस साल, दस साल तक ये केबल को कुछ नहीं होगा अगर प्रॉपरली इसका रेसिस्टेंस, अर्थ रेसिस्टेंस प्रॉपरली अगर इसके बीच में रेसिस्टेंस हो इंसुलेशन का तो, क्योंकि अक्सर जो है लीकेज होता है तो रेसिस्टेंस तो होता है बट बहुत कम रेसिस्टेंस होता है, जिसकी वजह से जो है वो केबल का लाइफ कम हो जाता है। I hope कि आपको ये वीडियो पूरी तरीके से समझ में आ गया होगा कि किस तरह से केबल का हम लोग Megger टेस्ट करते हैं और किस तरह से हम लोग केबल के लीकेज को पता कर सकते हैं। अगर Megger में रेसिस्टेंस की वैल्यू कम आए तो समझते हैं कि केबल का लीकेज है, कहीं कहीं जो है ये जो है हमारा आर्मड जो है कट करके इसके अंदर चला जाता है तो रेसिस्टेंस कम हो जाता है, तो उस केस में वहां पर केबल को रेक्टिफाई किया जा सकता है इस आर्मड को अंदर से बाहर निकाल करके। तो I hope कि आपको वीडियो पूरी तरीके से क्लियर हो गया होगा। वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।